नमस्कार साथियों, मेरा नाम मनोज है और आप देख रहे हैं दृश्य कला। दृश्य कला के सेशन में आज हम लोग जो बात करने वाले हैं वो है जैन शैली के बारे में। ठीक है, हालांकि इससे पहले हम लोग काफ़ी चीज़ें पढ़े हुए हैं, जैसे कि पाल शैली जो है दो दिन तीन दिन पहले ही पढ़े हुए हैं। आज हम लोग जो है उसके जो अगले क्रम में बात होता है जैन शैली के बारे में बात करेंगे और इसमें वही बात करेंगे जो क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं, बस उन्हीं से संबंधित बात करेंगे, बहुत ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे, मतलब स्पेसिफिक चीज़ों पे चर्चा करेंगे। तो देरी नहीं करते हैं, हम बात करते हैं जैन शैली के बारे में। जैन शैली, ठीक है, तो ये जैन शैली जो है थोड़ा सा समझने की कोशिश करिएगा कि ये भारत के आखिर किस क्षेत्र में था। थोड़ा सा इसके भौगोलिक स्थिति को समझ लेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा, तभी समझ में आएगा आखिर है क्या, और उनके समय के बारे में थोड़ा जानेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। तो ये भारत के पश्चिमी क्षेत्र में विकसित थी ये शैली, यानी कि हम कह सकते हैं कि भारत के पश्चिमी क्षेत्र में विकसित थी। ठीक है, पश्चिमी क्षेत्र में विकसित थी। और इसका जो समय हम लोग पढ़ते हैं वो है 1100 से लेकर के 1500 एडी तक के बीच में इसका समय हम लोग पढ़ते हैं। अब थोड़ा सा ये ध्यान दीजिएगा कि इसमें मतलब इसी को, इसी शैली को जो है कई नामों से पुकारा गया है, जो अलग-अलग विद्वान लोग अपने-अपने तरीके से नाम पुकारे हैं। जैसे कि इस जैन शैली को हम अपभ्रंश के भी नाम से जानते हैं, अपभ्रंश, ठीक है। और उसके बाद जो है इसी को हम लोग जो है पश्चिमी भारतीय शैली भी बोलते हैं, पश्चिमी भारतीय शैली भी बोलते हैं, ठीक है। और इसी को जो तीसरा नाम आप पढ़ ही रहे हैं जैसे कि है जैन शैली, ध्यान दीजिएगा, ठीक है, जैन शैली। तो ध्यान दीजिएगा जो अपभ्रंश शैली का नाम दिए हैं वो रायकृष्ण दास के द्वारा दिया गया है, रायकृष्ण दास के द्वारा ये बात कही गई है। पश्चिम भारतीय मतलब शैली जो है आनंद कुमार स्वामी के द्वारा है, आनंद कुमार स्वामी इनके द्वारा है। और उसके बाद जो जैन शैली आपके पर्सी ब्राउन के द्वारा है, ठीक है। इस तरह से अलग-अलग लोग अपने अपने तरीके से इस नाम को दिया है। एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा, आनंद कुमार स्वामी ने ही इस शैली की खोज की है, इन्होंने ही इस शैली की खोज की है, इसको भी थोड़ा ध्यान दीजिएगा। ये थोड़ा सा थे कुछ इनके अलग-अलग नाम और थोड़ा मोटी-मोटी बातें। अब थोड़ा सा इनके हम अंदर की बात करते हैं कि इस शैली में जो है जैन तीर्थंकरों और उनसे संबंधित जो उनके जीवन, जीवनी थी उनसे संबंधित चित्रों को बनाया गया है। इस बात को थोड़ा ध्यान दीजिएगा। और एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा, जैसे कि इसमें जो अलग अलग नाम दिए गए हैं, जैसे पश्चिमी भारतीय शैली इसलिए नाम दिया गया क्योंकि लगभग चित्र जो है पश्चिमी क्षेत्र से प्राप्त होते रहे, यानी कि भारत के पश्चिमी क्षेत्र से। अपभ्रंश शैली के नाम इसलिए दिए गए कि इसमें राय कृष्णदास का मानना था कि इसमें इतने तरीके के मिक्सअप हैं कि मतलब हम क्या बताएं, अलग अलग जगहों का मिक्सअप है इसमें। कुछ चित्र जौनपुर से मिले हैं, कुछ चित्र गुजरात से मिले हैं, कुछ कहाँ के मिले हैं, तो इसलिए कहें कि यार ये फिक्स नहीं है, इसलिए हम इसको जो है अपभ्रंश बोलना चाहते हैं। और जैन शैली पर्सी ब्राउन ने मतलब कहा है इसलिए कि जो है इसमें जितने भी चित्र मिले हुए हैं वो जैन धर्म से संबंधित है। तो इस तरह से कुछ बातें हैं, हालांकि सवाल पूछे नहीं जाते हैं, सिर्फ सवाल यही पूछे जाते हैं कि इस शैली का नामकरण इस नाम से किसने कहा, तो ये इस तरह से फला ढमकाना जो भी है, इस तरह से जैसे अपभ्रंश को राय कृष्णदास ने बोला है, पश्चिम भारतीय शैली के नाम आनंद कुमार स्वामी ने कहा है, जैन शैली का नामकरण जो है पर्सी ब्राउन ने दिया है। इस तरह से अलग अलग है, ठीक है। अब हम थोड़ा सा बात करते हैं इनके प्रमुख पोथी चित्रों के बारे में, पोथियों के बारे में। प्रमुख पोथियां, ठीक है। पोथियों के बारे में अगर हम बात करते हैं तो जैसे कि एक है आपका नंबर एक है बाल गोपाल स्तुति, बाल गोपाल स्तुति, ठीक है। और उसके बाद जो है आपका है दूसरा नंबर का रति रहस्य, रति रहस्य। फिर है आपका दुर्गा सप्तशती, इसे में आगे लिख दे रहे हैं दुर्गा सप्तशती, ठीक है। फिर आपका है चार नंबर का वसंत विलास, वसंत विलास, ठीक है। फिर उसके बाद पांचवें नंबर का है आपका कल्पसूत्र, कल्पसूत्र। फिर अगला है आपका कलकाचार्य कथा, कलकाचार्य कथा, इस तरह से है। एक है निशीथ चूर्णी, निशीथ चूर्णी, और कथा सरित सागर भी है, इसे में लिख दे रहे हैं। चलिए आठ नंबर है ये कथा सरित सागर, ठीक है। इस तरह से अलग अलग इसमें पोथियां हैं, ठीक है। एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि इसमें अलग अलग चीज़ों में जैसे वसंत विलास की अगर हम बात करते हैं तो ये गुजरात क्षेत्र से प्राप्त हुआ है, इस बात को थोड़ा ध्यान दीजिएगा। और ये बसंत विलास कपड़े पर निर्मित है, ठीक है, कपड़े पर निर्मित है। और ये गुजरात से प्राप्त हुआ, ये भी बताया गया है, लिख दे रहे हैं गुजरात से। और किसको प्राप्त हुआ? ये श्री मेहता को प्राप्त हुआ था, श्री मेहता, श्री मेहता को प्राप्त हुआ था ये पोथी। और इसमें जो है 79 चित्र प्राप्त हुए हैं, 79 चित्र इसमें प्राप्त हुए हैं। थोड़ा कुछ मेन मेन चीज़ें हैं ये। और उसके बाद जो है कल्पसूत्र की अगर हम बात करते हैं तो इसके भी बारे में बहुत खास चीज़ें हैं, जैसे कि भद्रबाहु द्वारा रचित है, यही तो पता ही है सारे लोगों को। और इसमें जो है महावीर का जन्म से संबंधित चित्र मतलब चित्रित किए गए हैं और सबसे उत्तम ये पोथी मानी जाती है जो कि जौनपुर से प्राप्त हुई है। इस बात को थोड़ा ध्यान दीजिएगा। और इस पोथी में जो है सुवर्ण अक्षरों से जो है पूरा मतलब अच्छा खासा लिखा गया है और काफ़ी यूज किया गया है। और ये पोथी तकरीबन चौदह सौ सड़सठ ईस्वी के आसपास में ये चित्रित की गई है, इस बात को भी थोड़ा ध्यान दीजिएगा। उसी तरह कलकाचार्य कथा भी है। ये कलकाचार्य कथा, इसमें जो अनेक तीर्थंकरों का चित्रांकन मिलता है, लिख दे रहे हैं सारी चीज़ों में, इसमें अनेक तीर्थंकरों का चित्र मिलते हैं, ठीक है, के चित्र मिलते हैं। और कल्पसूत्र में जैसे मैंने बोला कि इसमें स्वर्ण अक्षरों का ज़्यादा, सुवर्ण अक्षरों का ज़्यादा प्रयोग है। और उसके बाद जो है जौनपुर से प्राप्त है, पुर से प्राप्त, ठीक है, ये अलग अलग चीज़ें हैं। और इसी इसी की जो दूसरी प्रतिलिपि है, इसी कल्पसूत्र की जो दूसरी प्रतिलिपि है, उसको भी आनंद कुमार स्वामी ने 1924 में जो है बर्लिन म्यूजियम से प्राप्त किया था। उस बात को भी थोड़ा ध्यान दीजिएगा। तो इस तरह से अलग अलग चीज़ें हैं। फिर उसके बाद जो है एक आता है निशीथ चूर्णी, जो कि निशीथ चूर्णी इस पूरे ग्रंथ मतलब ग्रंथ में सबसे प्राचीन ग्रंथ माना जाता है, सबसे प्राचीन चित्रित ग्रंथ माने जाते हैं। लिख दे रहे हैं, ये सबसे प्राचीन चित्रित ग्रंथ मानी जाती है, ग्रंथ मानी जाती है, ठीक है। और जिनदास गढ़ी द्वारा यह रचित किया है, मतलब रचित है, लिख दे रहे हैं जिनदास गढ़ी, इन्हीं द्वारा ये रचित है, ठीक है। और इस तरह से कुछ अलग अलग चीज़ें हैं। फिर अब थोड़ा सा इनके मेन मुद्दे की बात करते हैं। ये तो रहे इनके जो है अलग अलग पोथियाँ, ये सारी चीज़ें सात आठ नंबर जितने भी हैं। इनके चित्र जो है ताड़पत्र, कागज़ व कपड़ा तीनों पर मिले हैं। जैसे कि इससे पहले हम लोग पाल शैली पढ़े हैं तो उसमें जो है सिर्फ और सिर्फ ताड़पत्रों पर चित्रित किए गए हैं, लेकिन इसमें जो चित्रण हुआ है, जो पोथियों पर चित्रण हुआ है वो ताड़पत्र पर भी हुआ है, ताड़पत्र पे भी हुआ है, दूसरा कागज़ पे भी हुआ है, और उसके बाद जो है कपड़ा पर भी बना है, ठीक है। इस बात को थोड़ा ध्यान दीजिएगा। और ख़ास इनकी विशेषताओं की बात करते हैं। इन शैली की विशेषताओं में अगर हम जाते हैं तो ये सबको पता होना चाहिए कि इसमें जो भी चित्र मिले हुए हैं वो स्वाभाविक नहीं है, अस्वाभाविक चित्र हैं। यानी कि उनके जो चित्रण किए गए हैं, जो आकृतियाँ बनी हुई हैं, वो खिलौने जैसी हैं। मतलब जैसे होता नहीं है कि खिलौनों को देखेंगे तो आप जो है पूरा मतलब वो खिलौने जैसा ही रहता है, मतलब अस्वाभाविक रहता है, मतलब नाक बड़ी है, आंख बड़ी है, है ना, इस तरह से हाथ छोटे हैं, बौनी है आकृति, इस तरह से अलग अलग है। तो हम कह सकते हैं कि इसमें चित्रण आकृति, चित्रण आकृति अस्वाभाविक है, ठीक है। और उसके बाद जो है कह सकते हैं कि खिलौने जैसी आकृतियां हैं, खिलौने जैसी आकृतियां हैं। और एक खास विशेषता और है इसमें कि स्वर्ण रंगों की खूब प्रधानता है, मतलब इन चित्रों में स्वर्ण रंगों की प्रधानता है, प्रधानता है। और उसके साथ साथ इसमें जो है इसके अलावा प्राथमिक रंगों का खूब प्रयोग किया गया है, प्राथमिक रंगों का प्रयोग हुआ है। प्राथमिक रंगों का मतलब समझ ही रहे हैं, लाल पीला नीला जो भी है, इतना तो समझदार है ही है। उसके बाद जो है अगला जो खास विशेषता ये है कि चेहरे का जो भाव है ना वो शून्य है, मतलब कि चेहरे पर कोई विशेष तरह का भाव नहीं है। बोले ना कि यहाँ आप देखेंगे अस्वाभाविक का मतलब वही होता है, कोई विशेष जो है मतलब चेहरे पे कोई भाव नहीं है, यानी कि हम कह सकते हैं कि चेहरे भाव शून्य है। और ये सारे चेहरे जो है सवा चश्मे में हैं, ठीक है, सवा चश्मे हैं। और बड़ी बड़ी परली जैसी आंखें हैं उसमें, यानी कि हम कह सकते हैं परली जैसी आंखें हैं, ये खास विशेषता है, पूछा जाता है सवाल। उसके बाद जो है रेखा, अगर हम बात करते हैं रेखाओं के, इन चित्रों के रेखाओं की बात करते हैं तो जो सीमांत रेखाएं हैं, यानी कि जो आउटलाइन जिसको बोलते हैं, वो बहुत कठोर रेखाएं हैं, यानी कि रेखाएं जो है हम कह सकते हैं ये कठोर हैं। ऐसा फील होता है कि वो सुई से जो है रेखांकन के जैसे होता नहीं कभी कभी कि जो है आप किसी कठोर सतह पर सुई से जब रेखांकन करिए तो वो रिदमिक नहीं होता है, वो उसमें ब्रेकनेस होता है, रुक रुक के ऐसा फील होता है कि वो इस तरह से होता है, कुछ इस तरह से, मतलब ऐसे करेंगे ना तो ऐसे ऐसे, मतलब बहुत इस तरह से, मतलब उसमें रेखांकन, मतलब इस तरह से रेखांकन नहीं होता है, उसमें इस तरह से रेखांकन है। बात समझ रहे हैं आप, कहीं मोटा है, कहीं टेढ़ा है, कहीं पतला है, इस तरह से है, बहुत रिदमिक नहीं है। ये एक खास विशेषता है, यानी कि रेखाएं कठोर हैं और कोणयुक्त रेखाएं हैं। इसके अलावा जो है हम कह सकते हैं कोणयुक्त रेखाएं हैं, कोणयुक्त रेखाएं हैं और इसमें जो रेखाएं बनी हुई हैं वो रेखाएं वो काले रंग की स्याही से बनाई गई हैं, काले रंग से बनाए गए हैं रेखाएं, ये खास विशेषता है। और उसके बाद जो है इसमें और क्या विशेषता हो सकता है, इसमें विशेषता में अगर हम और ध्यान दें तो इस शैली में जो है ना, जैसे कि कागज़ पर सबसे पहले चित्र बने हैं, ये खास विशेषता तो नहीं है लेकिन ये पूरे शैली की विशेषता अगर हम कहते हैं तो जो कागज़ पर चित्रांकन का सबसे पहले साक्ष्य प्राप्त होता है चित्रों के बाद, मतलब अगर हम चित्रकला के दृष्टिकोण से अगर हम बात करते हैं तो वो जैन शैली से ही प्राप्त होते हैं, इस बात को थोड़ा ध्यान दीजिएगा। और पाल शैली में जो है सबसे पहले ताड़पत्र में मतलब चित्र बने, तो ये अलग-अलग चीज़ें हैं। तो इसमें कुछ चीज़ें जो है अलग-अलग चीज़ों में, जैसे कि अभी आप पढ़ेंगे आगे चल के उसमें जैन ये राजस्थानी शैली में तो कुछ अलग उसमें डेवलपमेंट होते हैं, तो इसी के मूलभूत आधार है वो, बात, बात समझ रहे हैं। जैसे कि जैन शैली का ही मूलभूत आधार ये राजस्थानी शैली का ही मूलभूत आधार ये जैन शैली आपका, यहीं से वो विकसित हुआ है, तो आगे हम लोग देखेंगे। लेकिन इससे पहले जो हम लोग पाल शैली पढ़े थे उसमें कुछ अलग ही है, बात समझ रहे हैं। उसमें आ, मतलब कुछ जैसे कि भावशून्य या फिर इस तरह से मतलब परली जैसे आंखें नहीं है, उसका अलग ही नियम है, तो वो सारी चीज़ें पढ़े हैं। तो ये है आपका जो है जैन शैली। और इसके बाद हम लोग जो पढ़ेंगे वो राजस्थानी शैली के बारे में पढ़ेंगे। थोड़ा सा एक रिक्वेस्ट है हमारे तरफ से, कभी बोला नहीं हूँ लेकिन आज थोड़ा सा मैं बोल रहा हूँ कि आप लोग थोड़ा मजबूत करिए इस प्लेटफॉर्म को। मजबूत करने के सेंस से मतलब ये है कि इसमें कोई किसी तरह का पैसा वसूली की बात नहीं कर रहा हूँ। मजबूत करने के सेंस है कि आप लोग कमेंट भी किया करिए, उसके साथ साथ थोड़ा सा शेयर भी किया करिए वीडियो को, लाइक भी किया करिए और अच्छे खासे पढ़िए, ये आपके ऊपर है, है ना। बाकी जो है थोड़ा सा अगर कमेंट करेंगे तो थोड़ा एक एनर्जी मिलती है और आगे काम करने का, नहीं तो वही होता है। बाकी हमारा तो काम चल ही रहा है, वही शिथिलता से काम चलेगा धीरे धीरे, है कि नहीं। तो बाकी आप लोग समझदार हैं, इससे ज़्यादा कुछ बोलना नहीं है। मिलते हैं इसी के साथ अगले वीडियो में। धन्यवाद।